सर्दियों के मौसम में सबसे ज़्यादा खाई जाने वाली सब्जियों में से एक है पालक पनीर की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी स्वाद में लाजवाब होने के साथ हमारी सेहत के लिए भी कई तरह से फ़ायदेमंद होती है। पोषण से भरपूर पालक पनीर की सब्ज़ी को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो चलिए अब हम बनाते हैं पालक पनीर की ढाबा स्टाइल स्वादिष्ट सब्ज़ी। पालक पनीर बनाने के लिए हमने एक बंडल पालक का लिया है, पत्तों को और डंठल को अलग करके पत्तों को अच्छे से साफ़ कर लिया है, धो लिया है। अब इस पालक को हम गर्म उबलते हुए पानी में डालेंगे। तो पानी हमने पहले ही उबालने के लिए रख दिया था, उबाल आ चुका है, आप देख सकते हैं। अब इन पत्तों को हम दो मिनट के लिए पानी में डालेंगे, ज़्यादा आपको इसे उबालना नहीं है। बस दो मिनट आपको इस उबलते पानी में पालक को रखना है। तो मैंने सारा पालक इसमें डाल दिया है। अब छलनी से इसे दबा दूँगी, जिससे सारा पालक भगोनी के अंदर आ जाए। अब ऊपर से मैं डालूँगी इसमें नमक। तो थोड़ा सा नमक डाल दिया है, इसे छलनी से पानी को थोड़ा हिला देंगे, जिससे पानी पूरे पालक में मिल जाए। अब दो मिनट के लिए इसे ढक देते हैं। दो मिनट बाद देखिए पालक अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, कलर इसका एकदम ग्रीन है। इसका कलर ग्रीन ही रखने के लिए आपको इसे ठंडे पानी में डालना है। जैसे मैंने इस ठंडे पानी में आइस क्यूब डाल रखे हैं तो इसी तरह ठंडे पानी में आप डालोगे तो ये पालक का कलर बिल्कुल ग्रीन रहेगा। तो एक मिनट हम इस पानी में रखते हैं और अब इसे हम निकाल लेते हैं। पानी में से निकालने के बाद हम सीधा डालेंगे इसे ग्राइंडर जार में पीसने के लिए। तो अब ये सारा पालक मैंने इसमें डाल दिया है। पालक के साथ ही मैं डालूँगी थोड़ा सा हरा धनिया और एक हरी मिर्ची। मैं एक हरी मिर्ची इसलिए ले रही हूँ कि ये मिर्ची बहुत तीखी है, आप दो या तीन भी ले सकते हैं। तो इनको मैं अब ग्राइंड कर लेती हूँ। तो पालक को मैंने ग्राइंड कर लिया है और आप देख सकते हैं पालक का कलर एकदम ग्रीन है। जार में बचे हुए पालक को निकालने के लिए थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसे भी हम इस बोल में निकाल लेंगे। तो अब हम सब्जी का मसाला तैयार कर लेंगे। तो मैंने कढ़ाई गैस पे चढ़ा दी है। अब डालूँगी मैं कढ़ाई में butter और थोड़ा सा डालूँगी मैं oil. oil butter के साथ इसलिए डालना है जिससे butter जले नहीं और अच्छा फ्लेवर आए। आप oil की जगह घी भी डाल सकते हैं। तो oil अच्छे से गर्म हो चुका है तो अब मैं डाल रही हूँ खड़ा मसाला। तो खड़े मसाले में मैंने लिया है एक तेज़ पत्ता, दो सूखी लाल मिर्ची, दो दालचीनी के टुकड़े और जीरा और दो लौंग। मिर्ची मैं अभी नहीं डालूँगी क्यों अभी डालने से मिर्ची जल सकती है, तो मिर्ची मैंने अभी अलग रखती है, बाद में डालेंगे। खड़ा मसाला अच्छे से तड़क चुका है तो अब मैं डाल रही हूँ ginger garlic paste. पेस्ट को डाल के आपको चम्मच से इसे चला लेना है। गैस का फ्लेम आपको लो रखना है जिससे ये जले नहीं।
तो इसको मैंने चला लिया, अच्छे से पका लिया है। तो अब मैं डाल रही हूँ दो बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को इसमें डाल के चम्मच से थोड़ा आपको चला लेना है। थोड़ा चलाने के बाद जो सूखी लाल मिर्ची हमने अलग करके रखी हुई थी, वो लाल मिर्ची अब हम इसमें डाल देंगे, जिससे प्याज के साथ अच्छे से भुन जाए। गैस की आंच आपको धीमी ही रखनी है और दो मिनट हो चुके हैं प्याज को चलाते हुए। तो देखिए इसका कलर भी अब ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। तो टमाटर को भी हम अभी थोड़ा चला लेते हैं और इसके ऊपर से नमक डालेंगे। नमक डालने से ये जल्दी पक जाएगा। तो हम नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार और इसे थोड़ा चला लेंगे। अब गैस का फ्लेम आप लो टू मीडियम रख सकते हैं। तो इसे हम थोड़ा चलाने के बाद इसमें ऐड करेंगे हम मसाले। तो ये डाल रही हूँ मैं धनिया पाउडर और इसके साथ ही डाल रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर। ये कश्मीरी लाल मिर्ची है, ज़्यादा तीखी नहीं है। इन मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। मैंने हल्दी नहीं डाली तो पालक पनीर में हल्दी डालना ज़रूरी नहीं है। अगर आप डालना पसंद करते हो तो आप डाल सकते हो। नमक की वजह से टमाटर बहुत जल्दी पक गए हैं। अब मैं डाल रही हूँ इसमें चार चम्मच फेंटा हुआ दही। दही आपको फ्रेश लेना है। चार चम्मच दही मैंने मसाले में डाल दिया है। अब इस मसाले को आपको चलाते रहना है जब तक दही पक ना जाए। अगर आप चलाना बंद कर दोगे तो दही फट सकता है, इसलिए आपको कंटिन्यू चलाते रहना है। दही डालने से ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी तो आप ज़रूर डालें। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब इसे अच्छी तरह पकाने के लिए एक मिनट के लिए हम इसे ढक देंगे और एक मिनट बाद हम चेक करेंगे तो एक मिनट हो चुका है। आप देख सकते हैं मसाले से oil एकदम अलग हो चुका है। मसाले की महक पूरे घर में फैल चुकी है। कलर आप देख ही सकते हैं। अब मसाले में हम ऐड करेंगे पिसा हुआ पालक। तो ये पालक हम इसमें डाल देते हैं। जो कटोरे में रह गया है वो हम पानी डाल के थोड़ा सा इसी में मिक्स कर देंगे और इसे अब हम चला लेते हैं। पालक को मसाले में हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पकाएँगे। तो इसे हमने अच्छे से चला लिया है, मिक्स कर लिया है। अब दो मिनट के लिए हम इसे ढककर पकाएँगे। तो हमने इसे ढक दिया है। इंतज़ार करते हैं दो मिनट का और दो मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं पकने के बाद सब्ज़ी का थोड़ा कलर भी चेंज हुआ है और आप इसकी थिकनेस भी देख सकते हैं कितनी बढ़िया है। थोड़ा चलाने के बाद अब मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ क्रीम। ये क्रीम मैंने घर पे बनाई है। थोड़ी सी दूध की मलाई लेके थोड़ा सा उसमें दूध डाल के अच्छे से फेंट लिया है और चलनी में छान लिया है और ये मार्केट जैसी क्रीम बनके तैयार हुई है। तो आप घर की क्रीम बना के डाल सकते हैं। क्रीम डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे चलाते रहेंगे थोड़ी देर।
तो क्रीम डालने के बाद एक मिनट हमने अच्छे से चला लिया है। अब एक मिनट के लिए हम इसे ढककर पकाएँगे, जिससे क्रीम अच्छे से मिक्स हो जाए सब्ज़ी में। एक मिनट बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं, सब्ज़ी में बहुत अच्छा उबाल आ चुका है, मलाई भी अच्छे से पक चुकी है। तो अब इसमें हम डालेंगे पनीर। तो ये मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है और पनीर को क्यूब की शेप में काट लिया है। पनीर को आप अपने अकॉर्डिंग छोटे या बड़े पीसेज में काट सकते हैं। आप चाहो तो पनीर को सेलो फ्राई करके भी डाल सकते हो, लेकिन पालक पनीर में पनीर कच्चा ही डाला जाता है, इसलिए मैं कच्चा डाल रही हूँ। पनीर डालने के बाद इसे आपको चलाते रहना है और एक मिनट एक मिनट लो फ्लेम पे इसे पकाना है। अब मैं डाल रही हूँ सब्ज़ी में थोड़ा सा butter. Butter से टेस्ट तो अच्छा आता ही है, साथ ही सब्ज़ी में साइन भी आती है तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे मैंने मिक्स कर लिया है और अब मैं डाल रही हूँ garm masala. garm masala डालने के बाद थोड़ा इसे चलाने के बाद आप गैस का फ्लेम बंद कर सकते हैं, क्योंकि सब्ज़ी अब बनकर तैयार है तो गैस का फ्लेम भी हमने बंद कर दिया है। अब इस सब्ज़ी को निकाल लेते हैं एक बर्तन में। तो आप देख सकते हैं इसकी ग्रेवी, थिकनेस, पनीर और बर्तन में हमने सब्ज़ी को निकाल लिया है। गरम गरम सब्ज़ी में ऊपर से डालेंगे butter और ये देखिए खाने का मन कर गया ना। पालक पनीर की सब्ज़ी को गार्निश करेंगे हम ऊपर से पनीर ग्रेट करके। लुक और टेस्ट में ये सब्ज़ी बहुत ही लाजवाब है, आप अपने बच्चों को ज़रूर खिलाएँ। पालक पनीर में भरपूर मात्रा में magnesium, folate, vitamin A, vitamin K, potassium, calcium, iron भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो इन सर्दियों को आप खूब सारा पालक पनीर बनाएँ, खाएँ और खिलाएँ। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।